प्यारे बच्चों, LGR Study के इस महत्वपूर्ण क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज विज्ञान के अंदर फिजिक्स का जो है आप सभी जान रहे हैं कि जो आपका फर्स्ट चैप्टर है जिसका नाम है प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन, इस चैप्टर के ऑब्जेक्टिव क्लास का जो है सेकेंड पार्ट देखने वाले हैं। प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए एक क्लास ऑलरेडी हो चुका है, जिसमें एक से लेकर के 40 नंबर क्वेश्चन तक हम लोगों ने डिस्कशन किया था। और आज जो है हम लोग 41 नंबर क्वेश्चन से आगे बढ़ने वाले हैं। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्लास होगा, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस जो आपको आपके एग्जाम में डायरेक्ट देखने को मिलेंगे, वो सारे के सारे क्वेश्चंस हम आज से डिस्कशन करने वाले हैं। तो शुरू से अंत तक बने रहिएगा, चीज़ों को ध्यान से सीखने समझने की कोशिश कीजिएगा। शुरू करते हैं। फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन आज का 41 नंबर होगा। 40 तक हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं। 41 नंबर क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। पूछा जा रहा है कि एक अवतल दर्पण की फोकस दूरी 10 सेमी, तो उसकी वक्रता त्रिज्या होगी। भाई साहब आप सभी जानते हैं फोकस दूरी यानी कि यहाँ पर आपको F का वैल्यू दे दिया गया है 10 cm और आपको वक्रता त्रिज्या निकालना है, यानी कि R निकालना है। R बराबर फार्मूला होता है टू एफ, यानी कि दो गुने F करना होगा और F का वैल्यू 10 दे रखा है, तो आपको 10 दूना 20 cm फाइनली आंसर हो जाएगा। यानी कि 41 के लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा। ठीक है, ये तो सिंपल क्वेश्चन है। फोकस दूरी दिया गया हो, वक्रता त्रिज्या पूछ रहा हो, या वक्रता त्रिज्या दिया गया हो फोकस दूरी पूछ रहा हो, तो आप आराम से इस तरह के क्वेश्चन को बना पाएंगे जो हम आपको फार्मूला दिए हैं उसके हेल्प से। अगला क्वेश्चन है, एक गोले दर्पण की वक्रता त्रिज्या 28 cm है। चलो भाई साहब इस बार 28 cm दे दिया वक्रता त्रिज्या, तो इसकी फोकस दूरी कितनी होगी? आपको वक्रता त्रिज्या दिया गया 28 cm, तो फोकस दूरी यानी कि F निकालना है। F बराबर फार्मूला होता आर बट्टे टू, तो आर है आपके पास 28, 28 को 2 से भाग करेंगे 14 दूना 28 cm, यानी कि 14 cm आपके बिल्कुल सही आंसर हो जाएंगे जो सी ऑप्शन में दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया आपके सामने कि 10 cm फोकस दूरी वाले एक अवतल दर्पण के सामने 20 cm, अ, सेमी की दूरी पर एक बिंब रखने पर उसका प्रतिबिंब बनेगा।
उसका प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा? देखिए 10 cm फोकस दूरी का कोई क्या है, अवतल दर्पण है। इसके सामने 20 cm की दूरी पर आपने क्या किया, एक जो है बिंब रखा, तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? देखिए फोकस दूरी यानी कि एफ है 10 cm, आपने वस्तु को रखा है 20 cm की दूरी पर, यानी कि वक्रता केंद्र पर आपने वस्तु को रखा है। तो याद रखिएगा कि जब कभी भी हम वस्तु को वक्रता केंद्र पर रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब भी वक्रता केंद्र पर ही बनेगा, यानी कि दर्पण के वक्रता केंद्र पर बनेगा, दर्पण के वक्रता केंद्र पर बनेगा। फोकस दूरी 10 है तो वक्रता केंद्र यानी कि सी बी सी एम जो है दूर होगा, यानी कि वक्रता त्रिज्या अगर दिया गया है, वक्रता त्रिज्या बी सी एम समझ सकते हैं। तो इसका मतलब आपने वक्रता केंद्र पर वस्तु को रखा, वस्तु को वक्रता केंद्र पर रखेंगे तो उसका प्रतिबिंब भी वक्रता केंद्र पर ही बनेगा। ए ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कि एक गोले दर्पण से पाँच सीएम दूर की दूरी पर रखे बिंब का प्रतिबिंब दर्पण से तीस सीएम की दूरी पर उसी ओर बनती है जिस ओर प्रतिबिंब है, तो आवर्धन बताना है। क्या बताना आपको? आवर्धन। तो आवर्धन निकालने का जो फार्मूला आप सभी जानते हैं, वो जानते हैं कि v बाई यू होता है। V बाई क्या होता है? यू होता है। और चूंकि अगर पाँच cm पर वस्तु को रखा गया है तो उसी ओर जो है प्रतिबिंब तीस cm की दूरी पर बन रहा है, दैट मीन्स ये जो है इसका जो मतलब आवर्धन होगा वो ऋणात्मक ही काउंट किया जाएगा। तो भी का जो है मतलब वैल्यू है देख सकते हैं कि तीस है, ठीक, आर यू यानी कि वस्तु की दूरी पाँच है तो पाँच छक्के तीस और ये माइनस में होगा, ठीक है। तो माइनस छः सी एम या सॉरी माइनस छः होगा आवर्धन, क्योंकि आवर्धन का कोई ये नहीं होता है, मतलब जो उसको कहते हैं मात्रक नहीं होता है। तो आपके बी ऑप्शन बिल्कुल क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे, ठीक है। और ये माइनस इसीलिए लग रहा है क्योंकि अवतल दर्पण रहा होगा। कैसा दर्पण? अवतल दर्पण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक उत्तल लेंस से एक उत्तल लेंस से 30 cm की दूरी पर एक बिंब रखी हुई है, यानी कि जो वस्तु की दूरी है वो 30 cm है। लेंस से बराबर दूरी पर वास्तविक प्रतिबिंब बनता है तो लेंस की फोकस दूरी होगी। तो देखो जहां जितना दूरी पर वस्तु को रखा गया है उतना ही दूरी पर प्रतिबिंब भी बन रहा है। तो इस स्थिति में लेंस की फोकस दूरी कितनी होगी ये आपको क्या करना है बताना है। तो फोकस दूरी होगा 20 cm। कितना cm होगा? 20 cm। एक मिनट रुकिएगा, जब वक्रता केंद्र पर रखते हैं तो वक्रता केंद्र पर ही फिगर बनेगा। एक सेकेंड, एक सेकेंड रुकिएगा। उत्तल लेंस 30 cm की दूरी पर एक बिंब रखी गई है, चलो ठीक है, 30 cm की दूरी पर अगर बिंब को रखेंगे, लेंस से बराबर दूरी पर का वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। ओहो, बराबर दूरी पर वास्तविक प्रतिबिंब बना, तो याद रखिएगा कि जितना दूरी पर आप रखे थे वस्तु को उतना ही दूरी पर प्रतिबिंब भी बना, उतना ही दूरी पर प्रतिबिंब भी बना, ठीक है। इसका मतलब आप वस्तु को रखे होंगे वक्रता केंद्र पर या फिर टू एफ दूरी पर, तो लेंस की फोकस दूरी पूछा जा रहा है। तो वक्रता केंद्र का जस्ट आधा, वक्रता त्रिज्या हो गया 30 cm, वक्रता केंद्र से बस जो लेंस की दूरी है वो कितना हो गया 30 cm, तो वक्रता केंद्र हो गया ये, सॉरी वक्रता त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या को दो से भाग दीजिएगा तो आपको मिलेगा फोकस दूरी, फोकस दूरी हो गया आपका 15, क्योंकि 30 को देंगे भाग तो 15 ही नहीं मिलेगा, ठीक है। तो सी होगा। 45 के लिए क्या सही आंसर आप याद रखेंगे, 45 का आपका, सॉरी आपका मतलब हाँ सी ऑप्शन हल्का आप देख पा रहे होंगे कि कुछ हाँ ऑप्शन उलट फेर है, ए के नीचे बी कर दिया गया और ये सी और ये इस तरह से आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो 45 के लिए आपके सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी 20 cm, तो लेंस की क्षमता क्या होगी। अगर फोकस दूरी 20 cm है यानी कि एफ का वैल्यू आपको 20 cm दिया गया है, ठीक है। लेंस कैसा भाई साहब, उत्तल लेंस है, तो उत्तल लेंस का फोकस दूरी धनात्मक होता है तो हम 20 cm ही रखेंगे। cm से काम नहीं चलेगा, मीटर में बदलना होगा, तो 20 cm को मीटर में बदलेंगे तो बीस बट्टे एक सौ मीटर होगा। बीस एक का बीस, बीस पंचे एक सौ, यानी कि एक बट्टे पाँच, एक बट्टे पाँच मीटर आपका क्या हो गया, तो फोकस दूरी हो गया। इसीलिए आपको निकालना है लेंस की क्षमता, यानी कि P निकालना है। लेंस की क्षमता यानी कि P निकालना है। P बराबर फार्मूला होता है वन बट्टे एफ, तो P बराबर वन बट्टे एफ होता है तो वन तो वन ही रहेगा। F का वैल्यू आप ऑलरेडी देख सकते हैं कि एक बट्टा पाँच है, तो हम एक बट्टा पाँच अगर यहाँ पर रखेंगे, ऊपर में जो एक है इसको कर देते हैं एक बट्टा एक, नीचे में जो एक बट्टा पाँच है वो पाँच बट्टा एक हो जाएगा। पाँच बट्टा एक करेंगे तो आपको ऊपर से गुना करेंगे तो पाँच होगा, नीचे से गुना करेंगे तो एक होगा, यानी कि पाँच डायोप्टर आपके फाइनल आंसर हो जाएंगे प्लस में। किसमें, प्लस में, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि उत्तल लेंस की क्षमता प्लस और अवतल लेंस की क्षमता माइनस में होती है। तो आपके सी ऑप्शन बिल्कुल सही होंगे, कोई आपत्ति इसमें नहीं होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक लेंस की क्षमता माइनस पाँच डायोप्टर है, इसकी फोकस दूरी होगी। चलिए, माइनस पाँच डायोप्टर लेंस की क्षमता है, यानी कि आपको P का वैल्यू दे दिया गया है माइनस पाँच डायोप्टर, ठीक है। तो फोकस दूरी निकालना है, यानी कि हमें F निकालना है, तो P बराबर फार्मूला होता है वन बट्टे एफ, P बराबर फार्मूला क्या होता है वन बट्टे एफ। अब आप क्या करेंगे, माइनस पाँच बट्टे एक कर लीजिए, कोना कोनी गुना कीजिए, कोना कोनी गुना करेंगे तो माइनस पाँच एफ बराबर वन होगा। क्यों? क्योंकि कोना कोनी गुना करेंगे तो कुछ ऐसा ही आपको मिलेगा। तो यहाँ पर एफ बराबर मिल जाएगा एक बट्टे माइनस पाँच। ये हो गया भाई साहब आपका मीटर। अब इस मीटर को बदलना है सीएम में, क्योंकि सारे के सारे ऑप्शन सीएम में दिए गए हैं। तो ये इसको आप सीएम में बदलना चाहते हैं तो 100 से गुना करना पड़ेगा। तो 5 से 100 को भाग दीजिएगा तो 20, यानी कि माइनस बीस सी एम। माइनस बीस सी एम आपके बी ऑप्शन में दे रखे हैं, समझ सकते हैं बातों को आप। ये माइनस तो रहेगा ही रहेगा ना, तो माइनस एफ का वैल्यू माइनस बीस सी एम हो गया। इस तरह से आप आगे बढ़ जाएंगे। लेंस की क्षमता 5 डायोप्टर है, यह होगा, देखिए सॉरी 4 डायोप्टर है, यानी कि पावर आपको दे रखा है 4। तो सबसे पहले आप फोकस दूरी निकाल लीजिए। तो पावर का फार्मूला वन बाई एफ होता है, चार बट्टे एक कर देंगे तो क्या होगा, चार एफ बराबर एक होगा। यहाँ पर अगर हम एफ निकालने की कोशिश करें तो एक बट्टा चार मीटर होगा। इस मीटर को हम सी एम में बदल दें तो हम समझ सकते हैं, देखो सी एम में बदलने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि आपका यहाँ पर 48 के लिए जो सही आंसर होगा जीरो दशमलव पाँच फोकस, एक मिनट रुक जाओ, 4 मीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस नहीं, 4 मीटर फोकस दूरी तो मिला नहीं, चलो ठीक है ये नहीं होगा हमारा, ठीक है ना, इसको हटाओ अभी। 4 मीटर नहीं निकला, एक बट्टा चार मीटर निकला है। अब एक को 4 से भाग दीजिएगा तो आपको मिलेगा जीरो दशमलव दो पाँच मीटर, वो भी प्लस में। एक को 4 से भाग दीजिएगा तो जीरो दशमलव दो पाँच मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ये 5 है, ठीक है। तो जीरो दशमलव दो पाँच मीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस होगा। क्यों उत्तल लेंस भाई साहब? उत्तल लेंस इसीलिए क्योंकि क्षमता प्लस में दिया गया है और जो पावर है वो प्लस में उत्तल लेंस का ही होता है, ठीक है। तो सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट यहाँ पर आपके 49 नंबर क्वेश्चन है कि किसी दर्पण के सामने चाहे कितनी दूरी पर रखे हो आपका प्रतिबिंब सदैव सीधा प्रतीत होता है, संभवतः दर्पण है।
वह दर्पण जो हमेशा आपका सीधा प्रतिबिंब बना रहा हो वो केवल और केवल समतल दर्पण हो सकता है। ए ऑप्शन आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी शब्दकोश में पाए गए छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप निम्न में से किस लेंस का उपयोग करेंगे? तो जो लेंस होगा वो होगा 50 सेमी फोकस दूरी का उत्तल लेंस। कौन सा लेंस? उत्तल लेंस का प्रयोग करेंगे हम, वो भी 50 सीएम वाले का। नेक्स्ट है कि प्रकाश तरंग का उदाहरण है। प्रकाश तरंग किसका उदाहरण है? तो प्रकाश तरंग आपको पता होना चाहिए कि ये परावैगनी तरंग है, तो आपका सी ऑप्शन यहाँ पर बावन के लिए जो है सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम अगले तिरपन नंबर क्वेश्चन को देखेंगे कि दंत विशेषज्ञ किस दर्पण का उपयोग, एक मिनट रुकिएगा, एक मिनट, हम्म अच्छा एक इक्यावन क्वेश्चन मिस है क्या? एक मिनट रुकिएगा, तो इससे पहले पचास के बाद बावन, पचास, ओहो इक्यावन क्वेश्चन मिस्टेक है, मतलब समझ सकते हैं कि छूट गया होगा या फिर कुछ भी, कोई दिक्कत नहीं है, क्वेश्चन छूट ही गया तो क्या दिक्कत है, जो है उसको समझ लीजिए क्या दिक्कत है, ठीक है। पचास के बाद जो है डायरेक्ट बावन आ रहा है, डैट मीन्स इक्यावन गायब है, तो बावन के लिए यहाँ पर जो है पराबैंगनी तरंग है, चलो ठीक है। हम्म विद्युत चुंबकीय तरंग तो नहीं इनमें से कोई, चलो ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम लोग, तिरपन नंबर क्वेश्चन की दंत दंत विशेषज्ञ जो दांत के जो डॉक्टर होते हैं किस दर्पण का उपयोग मरीज के दांत का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए करते हैं? तो बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए हम हमेशा अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं, तो आपके बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा लेंस अपसारी लेंस भी कहलाता है? अवतल लेंस को अपसारी लेंस बोलेंगे और उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस बोलेंगे, ये हमेशा याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचपन नंबर कि एक प्रयोग में अवतल दर्पण द्वारा किसी बिंब यानी कि किसी वस्तु का प्रतिबिंब एक पर्दे पर प्राप्त किया जाता है। दर्पण की फोकस दूरी को निर्धारित करने के लिए प्रयोगकर्ता को मापने की जरूरत है। दर्पण का फोकस दूरी कितना होगा ये मापने के लिए किस चीज़ों को मापना ज़्यादा जरूरी है? तो देखिए, अगर आप दर्पण का जो है अगर फोकस दूरी मापना चाहते हैं तो दर्पण तथा पर्दा के बीच की दूरी तो आपको पता करना ही होगा, और साथ ही साथ दर्पण तथा बिंब यानी कि वस्तु के बीच का दूरी भी निकालना होगा, तो आपके सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास कहलाता है। तो जो वृत्ताकार सीमा रेखा है उसका जो व्यास है आपको पता होना चाहिए, उसे कहते हैं दो दर्प, गोलीय दर्पण का द्वारक। क्या कहते हैं? द्वारक कहते हैं।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तल दर्पण की फोकस दूरी है जिसका वक्रता त्रिज्या बत्तीस सीएम है? अब किसी उत्तल दर्पण की फोकस दूरी आपको ज्ञात करना है जिसका वक्रता त्रिज्या आपको दे दिया गया है, यानी कि आर दे दिया गया है बत्तीस सी एम, तो आपको एफ निकालना है। एफ बराबर फार्मूला होता है आर बट्टे टू, यानी कि बत्तीस बट्टे दो, यानी कि सोलह, और सोलह प्लस में भी है माइनस में भी है, तो याद रखिएगा कि उत्तल दर्पण का जो वक्रता त्रिज्या है या फिर फोकस दूरी है, ये दोनों के दोनों होते हैं प्लस में, ठीक है। तो उत्तल का प्लस अवतल का माइनस याद रखिएगा। यदि किसी बिंब का प्रतिबिंब का आवर्धन ऋणात्मक है तो उस प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी? आवर्धन अगर ऋणात्मक हो तो याद रखिएगा वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब जरूर रहा होगा। वो वास्तविक और कैसा रहा होगा? उल्टा रहा होगा। गोलीय दर्पण का परावर्तक पृष्ठ वक्रता हो सकता है। गोलीय दर्पण का जो परावर्तक पृष्ठ जो है उसकी वक्रित भाग अंदर की ओर होगा या फिर बाहर की ओर होगा, तो वो होगा बस अब अंदर या बाहर की ओर। अच्छा हम्म बिल्कुल ठीक है, क्योंकि यहाँ पर गोलीय दर्पण बोला है तो गोलीय दर्पण का जो परावर्तक पृष्ठ है वो वक्रित होगा, यानी कि धंसा होगा या फिर उठा होगा, किधर की ओर, अंदर या बाहर की ओर हो सकता है, ठीक है। कैसे? अवतल दर्पण है तो इसका परावर्तक पृष्ठ अंदर की ओर उत्तल है तो बाहर की ओर, तो अंदर बाहर दोनों हो सकते हैं। सी ऑप्शन आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह गोलीय दर्पण जो अंदर की तरफ वक्रित हो, यानी कि अंदर की ओर धंसा हो, उसे क्या कहते हैं? तो गोलीय दर्पण जो अंदर की ओर धंसा होता है उसे हम कहते हैं अवतल दर्पण। कौन सा दर्पण? अवतल दर्पण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह गोलीय दर्पण जो बाहर की ओर वक्रित हो, तो बाहर की ओर होगा उसे कहेंगे उत्तल दर्पण। कौन सा दर्पण? उत्तल दर्पण, ठीक है। ऐसे मतलब अंदर से पेंटिंग होगा, बाहर की ओर उभरा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के केंद्र को दर्पण का कहा जाता है। तो परावर्तक पृष्ठ के केंद्र को याद रखिएगा दर्पण का हम गोलार्ध कहते हैं। क्या कहते हैं? गोलार्ध, या फिर समझ में आ रहा होगा गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के केंद्र को दर्पण का गोलार्ध, इसी को, हाँ ठीक है।
बिल्कुल केंद्र को गोलार्ध कहेंगे। तो आपके जो है बासठ के लिए जो राइट आंसर होगा, एक मिनट रुकिएगा, एक मिनट, गोलार्ध नहीं कहेंगे, हमें कुछ समझ में आ रहा है। गोले दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के केंद्र को, मान लीजिए ये कोई गोले दर्पण है और ये इसका परावर्तक पृष्ठ है इधर से, तो इसका जो केंद्र होगा ना, इसका जो बीच वाला पॉइंट होगा, इसे तो ध्रुव कहते हैं भाई साहब। क्या कहते हैं? ध्रुव, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही होगा, ठीक है, ध्रुव यानी कि पी से सूचित करेंगे इसे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोले दर्पण का वक्रता केंद्र को किस अक्षर से निरूपित किया जाता है? तो वक्रता केंद्र को हम लोग सूचित करते हैं सी से। किससे? सी से, यानी कि आपका ए ऑप्शन सही होगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा? A option. नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन का एसआई मात्रक क्या है? तो आवर्धन का कोई भी मात्रक नहीं होता है, आवर्धन होता है मात्रक विहीन, तो डी ऑप्शन आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में किस लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है? तो लेंस का अगर बात किया जाए तो प्यारे बच्चों आप याद रखेंगे कि उत्तल लेंस का फोकस दूरी धनात्मक, ठीक है, हाँ, फोकस दूरी धनात्मक बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे छियासठ नंबर क्वेश्चन की, गोले दर्पण और गोले दर्पण के ध्रुव तथा वक्रता त्रिज्या से गुजरने वाली सीधी रेखा को क्या कहते हैं? तो ध्रुव और वक्रता त्रिज्या से गुजरने वाले सीधी रेखा को हम लोग कहते हैं मुख्य अक्ष। क्या कहते हैं? मुख्य अक्ष या प्रधान अक्ष भी बोला जाता है। सूर्य के प्रकाश के संकेंद्रण से उत्पन्न ऊष्मा के कारण जल उठता है। सूर्य के प्रकाश के संकेंद्रण से उत्पन्न ऊष्मा के कारण जल उठता है। क्या जल जाएगा? जब आप सूर्य के प्रकाश को एक पॉइंट पर फोकसित करेंगे, वो आप फोकसित कर सकते हैं अवतल लेंस के हेल्प से, सॉरी उत्तल लेंस के हेल्प से। उत्तल लेंस का जो गुण है वो प्रकाश, सूर्य के प्रकाश को, यानी कि सूर्य प्रकाश को वो एक पॉइंट पर लाके फोकसित करता है। अब एक पॉइंट पर अगर प्रकाश किरण को हम फोकसित कर देंगे तो वहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा होगा, तो आप कागज़ को जला सकते हैं उस टेम्परेचर से। लेंस के द्वारा जो आप वो प्रोसेस करते हैं उसे केवल कागज़ जला सकते हैं, पत्थर, बालू, कण, लोहा ये सब नहीं जला सकते हैं, ठीक है, इतना ज़्यादा हीट इसमें नहीं होता है। नेक्स्ट है कि गोले दर्पण के परावर्तक पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास दर्पण का कहलाता है। गोले दर्पण के परावर्तक पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का जो व्यास है ना, वृत्ताकार सीमा रेखा का जो व्यास है वो कहलाता है द्वारक। क्या कहलाता है? द्वारक कहलाता है। और द्वारक पूरा डिटेल में हम आपको बताए थे।
टॉर्च एवं वाहनों के अग्रद्वीप में जिस दर्पण का प्रयोग किया जाता है वो कौन सा है? तो वो किया जाता है, आपको पता होना चाहिए कि अवतल दर्पण का जो परावर्तक सतह होता है सर्च लाइट का या टॉर्च का या अग्रद्वीपीय यानी कि हेडिंग लाइट का, तो वो होता है अवतल दर्पण, ठीक है। पिछले क्लास में भी डिस्कशन किए थे। वाहनों के साइड मिरर में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो उत्तल दर्पण का। साइड मिरर यानी कि जो साइड की चीज़ों को देखने के लिए करते हैं उसमें, ठीक है। इनमें कौन दर्पण का सूत्र है? सिंपल भाई साहब, one by V plus one by U बराबर वन बाई एफ। अगर माइनस होता तो लेंस सूत्र बन जाता ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि दो पृष्ठों से घिरा हुआ कोई पारदर्शी माध्यम जिसका एक या दोनों पृष्ठ गोलीय हो कहलाता है। तो ये एक या दोनों पृष्ठ गोलीय हो उसे कहेंगे लेंस। क्या कहेंगे? लेंस। लेंस का परिभाषा हमने सेम टू सेम लिखाया है। उत्तल लेंस को कहते हैं, उत्तल लेंस को कहते हैं अभिसारी लेंस, अवतल लेंस को अपसारी लेंस, ठीक है। लेंस के कितने वक्रता केंद्र होते हैं? तो दो होते हैं। लेंस के कितने वक्रता केंद्र होते हैं? तो दो वक्रता केंद्र होते हैं, यानी कि ए ऑप्शन आपके बिल्कुल सही हो जाएंगे। लेंस के केंद्रीय बिंदु को क्या कहते हैं? तो लेंस के केंद्र बिंदु को प्यारे बच्चों हम लोग कहते हैं प्रकाशीय केंद्र। क्या कहते हैं? प्रकाशीय केंद्र कहते हैं, जिसको ओ से सूचित करते हैं, वो आप लोगों ने फिगर में देखा होगा लेंस के फिगर में। जब किसी लेंस पर समांतर किरणें आपतित होती हैं तो क्या होता है? किसी भी लेंस पर जब समांतर किरणें आपतित होगी तो कागज सुलगने लगता है, ये भी हो सकता है, या धुआं उत्पन्न होने लगता है, ये भी हो सकता है, यानी कि सी ऑप्शन है, या जलने भी लग सकता है। तो सी ऑप्शन आपके बिल्कुल सही हो जाएंगे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लेंस में कितने फोकस होते हैं? भैया मेरे लेंस में हो जाएंगे दो फोकस, दो वक्रता केंद्र भी, ठीक है। लेंस के क्षमता का ऐसा मात्रक डायोप्टर होता है, तो डायोप्टर ए ऑप्शन आपके बिल्कुल सही हो जाएंगे। उत्तल लेंस की क्षमता होती है, उत्तल लेंस की क्षमता प्यारे बच्चों होती है धनात्मक। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है अवतल लेंस की क्षमता होती है, तो अवतल लेंस की क्षमता होती है ऋणात्मक, जस्ट उसका अपोजिट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश गमन करता है, तो प्रकाश गमन करता है एक सीधी रेखा में, सीधी रेखा में गमन करेगा, इसे टेढ़ी मेरी रेखा में प्रकाश नहीं जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि एक अवतल दर्पण की फोकस दूरी है भाई साहब आपके बीस सी एम, एक वस्तु दर्पण के ध्रुव से तीस सी एम की दूरी पर रखी है, तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, यानी कि एफ का <clears throat> वैल्यू निकालना है।
सॉरी बी का वैल्यू निकालना है। तो आप दर्पण सूत्र से बना सकते हैं इस क्वेश्चन को। किस सूत्र से? दर्पण सूत्र से। दर्पण सूत्र वह सूत्र है जो आप आराम से यूज करके बना सकते हैं उसका। अभी जस्ट हम लोग दर्पण सूत्र आपको बता भी रहे थे, क्या बता रहे थे कि दर्पण सूत्र होता है आपका one by V plus one by U बराबर वन बाई एफ। ये ए ऑप्शन में देख सकते हैं। तो इसी से बनाएंगे, आ जाइए एक minute. One by V plus one by U बराबर वन बाई एफ। इसमें आपको फोकस दूरी दिया गया है और वस्तु दर्पण से के दूरी से इतना सीएम यानी कि यू दिया गया तो भी निकालना है। देखो भाई साहब क्या होगा, आप जो है वन बाई भी लिखिए प्लस में वन बाई यू, यू का वैल्यू आप देख सकते हैं कि तीस है और फिर दाहिने में वन बाई एफ करना है तो वन बाई एफ हो गया आपका बीस। सॉल्व कीजिए इसको तो वन बाई भी बराबर क्या होगा, दाहिने में वन बाई ट्वेंटी है, ये वन बाई थर्टी जाएगा तो माइनस वन बाई थर्टी हो जाएगा। घटाओ उठाओ कर लीजिए आप लोग, भी सॉरी वन बाई भी होगा। बीस और तीस का एलसीएम कितना होगा, बीस या साठ हो जाएंगे। देखो यहाँ पर बीस और तीस का एलसीएम दो से लगाएंगे, दस दूना बीस और पंद्रह दूना तीस, फिर लगा दो आप पाँच से, पाँच दूना दस, पाँच या पंद्रह तो दो पंचे दस, दस दूना बीस, तिया साठ, साठ हो गए, बोले साठ। बीस तिया साठ, एक तिया तीन माइनस पी तीन, तीस दूना साठ और एक दूना दो, यानी कि आपको मिल पा रहा है यहाँ पर एक बट्टा साठ, एक बट्टा क्या मिल पा रहा है, साठ मिल पा रहा। बी को वन से गुना कीजिएगा तो भी मिलेगा, एक को साठ से गुना कीजिएगा साठ सी एम आपके फाइनल आंसर हो जाएंगे वस्तु की दूरी। तो दर्पण जो है बिरासी के लिए जो आपके राइट आंसर यहाँ पर होंगे वो ये होंगे, दर्पण से साठ सी एम की दूरी पर वस्तु की ही ओर फिगर बनेगा, यानी कि ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, किसी अवतल दर्पण के सामने तीस सीएम की दूरी पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे चालीस सीएम पर बनता है तो दर्पण की फोकस दूरी होगी। तो यहाँ पर भी आप सेम फार्मूला का यूज कीजिएगा तो आपको एक सौ बीस सीएम मिल जाएगा। कितना मिलेगा, एक सौ बीस सीएम। बी ऑप्शन आपके बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक गोले दर्पण की वक्रता त्रिज्या बीस सीएम है तो उसकी फोकस दूरी दस सीएम होगी। भाई साहब कितनी होगी, दस सीएम होगी, इसमें कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि जिस वस्तु से प्रकाश निकलता है उसे कहते हैं दीप्तमान वस्तु। जिस वस्तु से प्रकाश निकलेगा उसके उसे कहेंगे दीप्तिमान वस्तु। क्या कहेंगे दीप्तिमान? इसे प्रदीप्त वस्तु भी कह सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश के किरणों के समूह को क्या कहते हैं? किरण पुंज कहते हैं। किरणों के समूह को प्यारे बच्चों किरण पुंज कहेंगे। ठीक है, तो आपके बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश की किरणों का पथ दर्शाने वाले चित्रों को कहा जाता है। तो प्रकाश के किरणों का जो पथ दिखाने वाला जो आपका चित्र होता है उसे कहते हैं किरण आरेख। क्या कहते हैं? किरण आरेख। ए ऑप्शन आपके बिल्कुल जो है सही हो जाएंगे। इस तरीका से आपके दो चैप्टर प्रकाश का परावर्तन तथा प्रकाश का अपवर्तन, ये दोनों चैप्टर से रिलेटेड सारे के सारे मोस्ट इंपोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिया डिस्कशन। अगले क्लास में जो आपका तीसरा चैप्टर है मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार, इस चैप्टर से संबंधित सारे के सारे मोस्ट इंपोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखेंगे। तो अगले क्लास में आप लोग क्या खोजिएगा, मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार वाले चैप्टर में जाकर के उसका ऑब्जेक्टिव खोजिएगा, आपको आराम से जो है मिल जाएगा। गुड बाय, टेक केयर, मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए। Thank you so much, good bye.